Hello friends, welcome back to Meridean Overseas. आज मैं आप लोगों को एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देना चाहती हूँ। स्टूडेंट्स जो US Visa interview के लिए अप्लाई कर रहे हैं, Visa interview के लिए मैं आपको एक टिप देना चाहती हूँ। आपने सबसे सुना होगा, मोस्टली स्टूडेंट्स को ये क्वेश्चन ज़रूर किया जाता है, वाई दिस यूनिवर्सिटी? और स्टूडेंट्स क्या आंसर करते हैं, यूनिवर्सिटी की रैंकिंग बताते हैं, यूनिवर्सिटी की फैसिलिटीज़ बताते हैं, मेरा कोर्स उस यूनिवर्सिटी में बहुत अच्छा है, ये सब बताते हैं। देखो ये जो आ, ये सारे जो है ना, ये बहुत ही कॉमन आंसर्स है, लाइक ये एक फैक्ट है यूनिवर्सिटी के बारे, वो तो वो गूगल पे भी देख सकते हैं। जो ऑफिसर वहाँ बैठे हैं वो आपसे फैक्ट नहीं जानना चाहते, वो ये जानना चाहते हैं कि आपने पर्सनली ये यूनिवर्सिटी क्यों सिलेक्ट की, आपका पर्सनल रीज़न क्या है। तो आपको बहुत ही एक पर्सनल वे में आंसर करना है। जैसे आप बोल सकते हो कि मेरे फादर के किसी फ्रेंड ने रेकमेंड किया है, या फिर मेरा खुद का कोई फ्रेंड है जो पिछले एक दो सालों में वहाँ पे उन्होंने एनरोल किया था और उनको बहुत अच्छा लगा, या फिर मैंने किसी करियर फेयर में विजिट किया था, मैंने वहाँ पे रिप्रेजेंटेटिव से मीटिंग की, उन्होंने मुझे सजेस्ट किया, उन्होंने जो चीज़ें बताई मुझे काफ़ी अच्छी लगी, मैं अट्रैक्ट हो गया। या फिर आप आ, आ, ऐसा भी बोल सकते हो कि जैसे मेरे कोर्स की जो ड्यूरेशन है बाकी यूनिवर्सिटीज़ में ज़्यादा है और इस यूनिवर्सिटी में वो कम है, और मैं अपना कोर्स जल्दी ख़त्म करके लाइक जल्दी जॉब के लिए निकलना चाहता हूँ। तो कुछ ऐसा जो बहुत ही आपसे पर्सनली रिलेटेड हो, कॉमन आंसर्स नहीं करने हैं आपको, बहुत ही छोटा आंसर भी नहीं रखना है, बहुत ही बड़ा आंसर भी नहीं रखना है, आपको कुछ ऐसा कि जो पर्सनल आपके आपसे ही रिलेटेड फैक्ट हो। तो ये था आज के एक Visa interview टिप। अब हम वापस आते हैं स्प्रिंग इनटेक पे। जैसे कि आप लोगों को पता है स्प्रिंग इनटेक अभी भी ओपन है, आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो अगर आप लोगों ने अपना इंग्लिश प्रोफिशिएंसी टेस्ट दे दिया है या नहीं भी दिया, अभी भी प्लान कर रहे हैं उसके लिए, तो आप लोग आपके डॉक्यूमेंट्स मुझे application zero two at meridian dot O R G पे फॉरवर्ड कर सकते हैं। उसे हम इवैल्यूएट करके आगे के आपके स्टेप्स को प्लान कर सकते हैं। आपको कौन सी इंग्लिश प्रोफिशिएंसी सबसे सूटेड रहेगी, किस में आप जल्दी स्कोर कर सकते हैं, कौन सा कोर्स आपके लिए सबसे ज़्यादा रिलेटेड है और कौन सी आपकी सूटेड यूनिवर्सिटी होगी। अगर आप फेस टू फेस भी मिलना चाहते हैं तो आप हमारे किसी भी सेंटर विजिट कर सकते हैं, या फिर ऑनलाइन काउंसलिंग लेने के लिए आप हमारी वेबसाइट पे विजिट करिए। I hope जो आज मैंने आपको interview tips दी है आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। ऐसी और यूज़फुल टिप्स पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।